OPS लागू होगा या नहीं सरकार का जबाब क्या है पूरा अपडेट इस वीडियो में चर्चा करेंगे लेकिन नई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू सकरिएगा तो सोलापुर से कांग्रेस लोकसबा सांसक प्रनीती सुनिलकुमार सिंदे ने पुरानी पैंसन योजना को लेकर सरकार से सवाल किया है साथ ही उन्होंने ऐसंगटित चेत्र के कामगारों को 2013 के बाद से उपलब्द कराएगी पैंसन का राजवार डाटा भी मांगा है इस पर वित्तराज्यमंत्री पंकज चोधरी ने सदन में लिखित में जबाब दिये तो लोकसबा सांसक प्रनीती सिंदे ने सरकार से पूछा कि क्या वे पुरानी पैंसन योजना को फिर से लागू करने बाद विचार कर रहे हैं यदि हाँ तो एक जनवरी 2004 के बाद की सिवा में आए सभी लोगों के लिए इसे कव से लागू किया जा सकता है इसके जबाब में वित्तरा जमंतरी पंकर चोधरे ने सबस्ट किया कि केंद्रिये सरकारी करमचारियों के समंध में पुरानी पैंसन योजना भाली के लिए भारत सरकार के पास कोई प्रस्ताव विचारा दिन नहीं है तो यह OPS को लेकर बड़ा अपडेट था इसके अलाबा अन्य कोई अपडेट होता है हम जल्द चैनल के मादम से साजा करेंगे इसके लिए आप हमें सब्सक्राइब कर बेल आइकन पोल पर जरूर से प्रेस रखेगा आप अपना फीड़बैक कमेंट सेक्शन में भी जरू से लिख सकते हैं